हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तपस्वी और आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Exam Tapasvi पे, जो कि है सफलता की राह में आपका साथी। Welcome to my channel. Friends, last video में जो कि थी पार्ट 4 सुपर कोल 150 प्लस सीरीज की, उसमें हमने 30 प्लस एमसीक्यूज सॉल्व किए थे कोल के ऊपर, और आज हम देखेंगे सुपर कोल 150 प्लस सीरीज का पार्ट 5 वीडियो। इसमें भी हम 30 प्लस एमसीक्यू सॉल्व करेंगे कोल के ऊपर। ये सारे क्वेश्चंस मिला के आपको 150 प्लस क्वेश्चंस हम दे रहे हैं अपने वीडियो के जरिए कोल के ऊपर, तो इन क्वेश्चंस को किसी भी हाल में मिस मत करिएगा। ये क्वेश्चंस आपको आपके कोल रिलेटेड टॉपिक पर एग्जाम में आराम से 4 से 5 नंबर आपको दिलाएंगे। हाँ, मानता हूं ये नंबर आपके लिए ज्यादा नहीं है, बट ये आपको कट ऑफ क्लियर करवाने में और एग्जाम में बाकी कॉम्पिटिटर्स को तगड़ा कंपटीशन देने में आपके काम आएंगे। तो बहुत ही valuable questions in valuable 4 to 5 marks के लिए सुपर कोल 150 प्लस सीरीज में आपके लाए हैं। पिछली वीडियोस को आपने बहुत प्यार दिया, बहुत सराहा, मुझे बहुत अच्छा लगा। उम्मीद है आपको ये सारे क्वेश्चंस भी पसंद आएंगे। और हाँ फ्रेंड्स, NCL HEMM exam को सिर्फ 4 से 5 दिन बचे हुए हैं, तो जिन भी फ्रेंड्स को एक लास्ट बॉल पे 6 मारना है, उनके पास मटेरियल की कमी है, हमने कम्युनिटी पोस्ट में बताया है आप सिर्फ 99 रुपीज में कैसे एग्जाम से रिलेटेड पीडीएफ ले सकते हैं। उसमें आपको सारे मटेरियल्स, एग्जाम के कंटेंट और एमसीक्यूज सब कुछ मिल जाएगा जस्ट फॉर 99। इतने में तो आजकल पिज्जा भी नहीं मिलता, बट मेरे फ्रेंड्स की तैयारी किसी भी तरीके से कम ना हो, इसलिए मैंने सारे प्राइस बैरियर्स हटा दिए। जो लोग कह रहे थे कोर्स आपका महंगा है, ज्यादा है, जस्ट फॉर 99 आपको मटेरियल मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ। मेल आईडी मैंने दी हुई है, आप चेक करें और स्टेप्स फॉलो करके जस्ट फॉर 99 में मटेरियल प्राप्त करें। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो में आगे, देखते हैं हमारे क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन है friends, which of the following states has the third largest coal reserves in India? निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत का तीसरा सबसे बड़ा कोयला भंडार है? फ्रेंड्स, कोशिश कीजिए इसका सही उत्तर कमेंट्स में बताने का, और वीडियो के अंत में आपके टोटल कितने क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए और आपको आउट ऑफ टोटल क्वेश्चंस कितने क्वेश्चन आपके सही हुए बताएं, और इस तरह आप अपने परफॉर्मेंस का इवेल्युएशन करें। ना सिर्फ अपने परफॉर्मेंस का, इससे आपको पता चलेगा आपके बाकी फ्रेंड्स, बाकी व्यूअर्स कितने तैयारी के साथ एग्जाम देने जा रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, देखते हैं इसका सही उत्तर। इसका सही जवाब है option C Chhattisgarh. First largest reserve of coal in India था झारखंड, जो कि अब हो गया है सेकंड। फर्स्ट कौन सा हो गया है मैंने पिछली वीडियोस में आपको बताया है। फर्स्ट अभी कोयले के रिजर्व के मामले में जो लीड कर रहा है वो है ओडिशा। ओके फ्रेंड्स, देखते हैं next question, question number 2। India's coal production in 2022-23 is estimated to be dash in million tons. Bharat का कोयला उत्पादन सन 2022-23 में लगभग इतने मिलियन टन होने का अनुमान है। कितना? 700, 750, 800 या 850 मिलियन टन। फ्रेंड्स, इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 850 मिलियन टन सबसे करीब है इसके। आंसर जो है आपका अप्रॉक्स में 893.19 मिलियन टन जो है रहा है, मैंने चेक किया था, उसके सबसे नजदीक आपका ये ऑप्शन है। अगर यहाँ 900 होता ऑप्शन में तो आप 900 को टिक करते, बट इसमें जो है सबसे करीब है 850, तो हमने वो लगाया है। ये आंसर जो होते हैं मोस्टली अप्रॉक्स में ही होते हैं क्योंकि डाटा वाइज ये आपको थोड़े से ऊपर नीचे मिल सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3, India's coal consumption in coal based power plants in 22-23 is estimated to be dash million tons. 2022-23 में कोयला आधारित बिजली संयंत्रों में भारत की कोयले की खपत इतने मिलियन टन होने का अनुमान है, इतने मिलियन टन रही है। कितनी? 400 मिलियन टन, 450 मिलियन टन, 500 मिलियन टन या 550 मिलियन टन। भारत में कोयला आधारित बिजली संयंत्र में कितनी कोयले की खपत हुई है वित्तीय वर्ष 22-23 में लगभग? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 450 मिलियन टन्स। जो अप्रॉक्स है वैल्यू उसकी 447.6 है, इसलिए एक राउंड फिगर में देखें उसको तो 450 मिलियन टन। ओके फ्रेंड्स, अगला question, question number 4, the share of coal in India's energy mix in 22-23 is dash percent. 2022-23 में भारत के ऊर्जा मिश्रण में कोयले की हिस्सेदारी डैश है, कितनी है? क्या वो 50% है, 55% है, 60% है या फिर 65% है? कोशिश करें फ्रेंड्स सही उत्तर देने का। फ्रेंड्स वो है लगभग 50%, 1.6% लिग्नाइट से और 49.1% कोल से। Overall about 50%। Next question, question number 5, the average coal import price of India in 22-23 is estimated to be dash US dollar per ton. 2022-23 में भारत का औसत कोयला आयात मूल्य, यहाँ आयात की बात करी जा रही है, औसत कोयला आयात मूल्य डैश यूएस डॉलर प्रति टन होने का अनुमान है। 100 यूएसडी प्रति टन, 110 यूएसडी प्रति टन, 120 यूएसडी प्रति टन या 130। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है लगभग 120 यूएस डॉलर प्रति ton, 120 USD. Next question, question number 6, the number of coal fired power plants in India is dash. Bharat में कोयला आधारित बिजली संयंत्रों की संख्या है, कितनी है? 200, 220, 250 या फिर 285। फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 285, 285 कोयला आधारित बिजली संयंत्र हैं भारत में। Next question, the total installed capacity of coal fired power plant in India is dash megawatt. Bharat में कोयला आधारित बिजली संयंत्रों की कुल स्थापित क्षमता डैश मेगावाट है, यानी कि इतने मेगावाट तक का प्रोडक्शन वो फुल कैपेसिटी में कर सकते हैं। कितने? 2 लाख लगभग, 2.5 लाख लगभग, 3 लाख लगभग या 3.5 लाख लगभग। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 2.5 लाख मेगावाट भारत में कोयला आधारित बिजली संयंत्रों की कुल क्षमता है। Next question, question number 8, the coal fired power plants in India contribute to dash percent of country's electricity generation. अभी हमने साल 2022-23 का पढ़ा था, ऐसे जनरली कितना भारत में कोयले से चलने वाली बिजली संयंत्र देश की बिजली उत्पादन में कितना परसेंट योगदान करते हैं? 50%, 60%, 70% या फिर 80%? इसका सही उत्तर फ्रेंड्स लगभग 70%। Okay friends, next question, question number 9, the government of India has set a target of dash percent reduction in coal consumption by 2030. Bharat सरकार ने 2030 तक कोयले की खपत में डैश परसेंट कमी का लक्ष्य रखा है। अब क्यों कमी का लक्ष्य रखा है? क्योंकि फ्रेंड्स लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कोल जो है वो एनर्जी का हमारा नॉन रिन्यूएबल सोर्स है, एक बार इसे खत्म होने पर दोबारा क्रिएट नहीं किया जा सकता और इसके कारण होने वाला पोल्यूशन, चाहे वो वाटर पोल्यूशन हो एयर पॉल्यूशन हो, बहुत ज्यादा होता है, बट ऊर्जा की मांग जो है वो बढ़ती ही रहेगी, कभी कम नहीं होगी। तो उसके लिए जो है गवर्नमेंट क्या कर रही है, नॉन रिन्यूएबल से रिन्यूएबल सोर्सेज की तरफ जा रही है, जिसमें आपकी आ सकती है wind energy, solar energy. Solar energy का गवर्नमेंट ने बहुत बड़ा जगह जगह प्लांट सेटल करना शुरू कर दिया है। इसी उद्देश्य के मद्देनजर गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है सीआईएल कोल इंडिया लिमिटेड का नाम चेंज करने का। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है फ्रेंड्स, इसमें मेंशन नहीं है बट मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप इसका जवाब दें, नेट पे खोजें और हमें कमेंट में बताएं गवर्नमेंट ने सीआईएल का नाम कोल इंडिया लिमिटेड से बदल के क्या नाम रखने का प्रस्ताव रखा है, सीआईएल का नाम बदल के क्या नाम होने जा रहा है, ये भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। तो फ्रेंड्स इसी कारण से गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कोल से बिजली उत्पादन करना, कोयले की खपत में जो है कमी करना है साल 2030 तक। कितने परसेंट से कमी करनी है, 5% से, 10% से, 15% से या फिर 20% से। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है बाई 10%। आप कहोगे 10% तो ज्यादा नहीं है, बट हमारी ऊर्जा की रिक्वायरमेंट तो ज्यादा है। 2030 तक अभी जहां हम हैं वहां से 7 साल बाद पॉपुलेशन भी बढ़ेगी, ऊर्जा की रिक्वायरमेंट भी बढ़ेगी। तो अभी जो है नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज से रिन्यूएबल सोर्सेज पे जाना कंप्लीटली पॉसिबल, 100% पॉसिबल नहीं होगा, धीरे धीरे कोशिश किया जा रहा है। तो 10% तक कमी करने का लक्ष्य सरकार ने रखा है। Okay friends, next question, question number 10, the government of India has also set a target of dash percent renewable energy in the country's energy mix by 2030. Bharat सरकार ने सन 2030 तक देश के ऊर्जा मिश्रण में डैश परसेंट नवीनीकरण ऊर्जा का लक्ष्य भी रखा है। यानी आपको मैंने बताया हमारा जो ऊर्जा की जो हमारे जरूरत है, अब हम नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज से रिन्यूएबल सोर्सेज की तरफ मूव कर रहे हैं। 2030 तक हमने बात किया कोल में, एनर्जी सेक्टर में कोल की 10% तक कमी करने की, बट रिन्यूएबल एनर्जी जो है उसका टोटल एनर्जी मिक्स में हमारा जो टोटल एनर्जी का जनरेशन होता है उसमें कितने परसेंट से वृद्धि करनी है रिन्यूएबल सोर्सेज से, 20%, 25%, 30% या 35%। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 30% से गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है रिन्यूएबल एनर्जी जो है बाई 2030 30% से टोटल एनर्जी मिक्स में बढ़ाना है। ओके फ्रेंड्स, देखते हैं अगला question, question number 11, the main reason for increasing demand for coal in India is. Bharat में कोयले की बढ़ती मांग का मुख्य कारण है, क्या कारण है मुख्य कारण? ये भी फ्रेंड्स क्लास 8th का क्वेश्चन है, सोशल साइंस से थोड़ा सा रिलेटेड है, साइंस से थोड़ा सा रिलेटेड है और मुझे लगता है आप कॉमन सेंस से इसका आंसर दे सकते हैं। बढ़ती जनसंख्या कारण है, बढ़ती जीडीपी कारण है, बढ़ता शहरीकरण कारण है, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ the. Friends इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ the above. जनसंख्या बढ़ रही है तो एनर्जी की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, पावर की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, बढ़ती जीडीपी भी कारण है, बढ़ता शहरीकरण भी कारण है, लोग गांव से शहर की तरफ मूव कर रहे हैं और उनकी पावर रिक्वायरमेंट भी उसी रेशियो में इंक्रीज हो रही है। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, all of the above. Question number 12, the main challenges faced by the coal industry in India are the dash. Bharat में कोयला उद्योग के सामने मुख्य चुनौतियां डैश हैं, क्या हैं? कोयला भंडार में गिरावट, पर्यावरण प्रदूषण बढ़ रहा है, बढ़ती आयात लागत यानी जो हम कोल बाहर से मंगवाते हैं, इंपोर्ट करते हैं, उसकी प्राइस बढ़ रही है, या उपरोक्त सभी। कोयला उद्योग के सामने क्या चुनौतियां हैं फ्रेंड्स? फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द अबव। बढ़ते समय के साथ मैंने आपको बताया कोयला जो है नॉन रिन्यूएबल सोर्स एनर्जी का, एक बार हम निकाल लेंगे दोबारा उसकी क्षतिपूर्ति नहीं हो सकती, उसे बनने में दसियों लाख साल लग जाएंगे। तो कोयला के भंडार में गिरावट आ रही है। इसे इसलिए भी कट करने की बात की जा रही है कोयला उद्योग को, क्योंकि इससे पर्यावरण का प्रदूषण बढ़ता है। पर्यावरण में बहुत सारे हार्मफुल गैसेस कोल कंबसन से निकलते हैं। हालांकि पावर जनरेशन के लिए बहुत अच्छा है, मगर हमारे पर्यावरण के लिए अच्छा नहीं है। पर्यावरण प्रदूषण बढ़ रहा है इससे, और कोल इंपोर्ट्स में जो है वृद्धि हो रही है लगातार। हमारे कोयले के साथ साथ बाहर से जो हम कोयला इंपोर्ट करके साथ में जलाते हैं उसके लागत में, उसके कॉस्ट में वृद्धि हो रही है। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी, all of the above. Next question, question number 13, the government of India is taking a number of steps to address the challenges faced by coal industry such as. Bharat सरकार कोयला उद्योग के सामने आने वाली चुनौतियों का समाधान करने के लिए कई कदम उठा रही है, जैसे, जैसे क्या? स्वच्छ कोयला प्रौद्योगिकियों के उपयोग को बढ़ावा देना, promoting the use of cleaner coal technologies, नए कोयला क्षेत्रों का विकास करना, डेवलपिंग न्यू कोल फील्ड्स, कोयला आधारित बिजली संयंत्रों की दक्षता बढ़ाना, increasing the efficiency of coal fired power plants, उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ the above. क्या कर रही है फ्रेंड्स भारत सरकार कोयला उद्योग की चुनौतियों से निपटने के लिए, समाधान करने के लिए? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। ये सारे स्टेप्स गवर्नमेंट ले रही है ताकि कोल उद्योग के सामने जो चुनौतियां आ रही हैं, जो चैलेंजेस कोल इंडस्ट्री को फेस करने पड़ रहे हैं, उसका समाधान हो सके। Next question friends, question number 14, what is the total coal production of India 2023-24? 2023-24 जो वित्तीय वर्ष है उसमें कुल कोयला उत्पादन प्रोविजनल जो है लगभग कितना है, कितना लगभग होगा? 675 मिलियन टन, 700 मिलियन टन, 725 मिलियन टन हो सकता है या 750 मिलियन टन, लगभग कितना हो सकता है? फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 725 मिलियन टन कुल कोयला उत्पादन 2023-24 में होने की संभावना है। Next question, what is the share of coal in India's total energy mix? Bharat में कुल ऊर्जा मिश्रण में कोयले का हिस्सा कितना है? Repeated question but important question, क्योंकि हमने ये क्वेश्चन पहले पीछे देखा है, तो मुझे उम्मीद है आप इसका उत्तर बता सकने में सक्षम हैं। बताइए फ्रेंड्स कितना है लगभग? 50%, 60%, 70%, 80%। फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है 70%, 70%। Okay friends, next question, question number 16, what is the average coal consumption of India per capita in 2023? 2023 में भारत की प्रति व्यक्ति औसत कोयला खपत कितनी है? इकोनॉमिकल सर्वे जो होते हैं भारत में कई बार कई क्षेत्रों में किए जाते हैं, तो सर्वे के अकॉर्डिंग 2023 में भारत की प्रति व्यक्ति औसत कोयला खपत कितनी है? क्या वो 0.5 टन है, 0.7 टन है, 0.9 टन है या 1.1 टन है? फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 0.9 टन प्रति व्यक्ति औसत कोयला खपत है लगभग 2023 में। Okay friends, next question, question number 17, which is the largest coal fired power plant in India? Bharat में सबसे बड़ा कोयला आधारित बिजली संयंत्र कौन सा है? Dadri super thermal power plant, Talcher super thermal power plant, Ramagundam super thermal power plant या Vindhyachal thermal power station. This question is also repeated, बार बार यहां आ रहा है तो बार बार वहां भी आएगा। आंसर आपके पास इसका क्लियर होना चाहिए विदाउट एनी डाउट, आपको इस क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए। मैंने इस पे पहले भी चर्चा आपसे की हुई है। तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन सही है? इसका सही उत्तर है option D, Vindhyachal thermal power station. अब कमेंट्स में बता दीजिए, हमने पहले इस पे बात की है, ये कहाँ है? विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन कहाँ है भारत में? ये आपको बताना है कमेंट्स में। Next question, question number 18, what is the installed capacity of coal fire power plants in India? Bharat में कोयला आधारित बिजली संयंत्रों की स्थापित क्षमता क्या है? मेगावाट नहीं, इस बार आंसर जो है गीगावाट में है। तो बताइए गीगावाट में कितनी क्षमता है? वैसे आपको बता दूं, एक गीगावाट में लगभग 1000 मेगावाट होता है। एक गीगावाट इक्वल्स टू 1000 मेगावाट। तो बताइए कितनी स्थापित क्षमता है? 250 गीगावाट, 300 गीगावाट, 350 गीगावाट या 400 गीगावाट? फुल कैपेसिटी पे कितनी पावर जनरेशन करने की क्षमता है भारत में installed coal fire power plants का, कोयला आधारित बिजली संयंत्र का? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है option C 350 gigawatt. Next question, question number 19, which among the following coal producer of India is outside the Coal India Limited? Bharat का निम्नलिखित में से कौन सा कोयला उत्पादक कोल इंडिया लिमिटेड से बाहर है? दक्षिणी पूर्वी कोयला क्षेत्र बिलासपुर का कोल इंडिया में नहीं आता है, या भारत कोकिंग कोल धनबाद का कोल इंडिया में नहीं आता है, महानदी कोल फील्ड्स संबलपुर का ये कोल इंडिया में नहीं आता, या फिर सिंगरैनी कोलियरीज कंपनी तेलंगाना की ये कोल इंडिया में नहीं आती है। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन पे पहले भी चर्चा हो चुकी है, मुझे उम्मीद है आप इसका आंसर बिना किसी दिक्कत के दे सकेंगे। कोशिश कीजिए, कमेंट में इसका उत्तर दीजिए। फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है option D Singareni collieries company, जो कि है आपकी तेलंगाना में। ये कोल इंडिया लिमिटेड का पार्ट नहीं है। Okay friends, next question, what is the average efficiency of coal fired power plants in India? Bharat में कोयला आधारित बिजली संयंत्रों की औसत दक्षता क्या है? 30%, 35%, 40% या 45%? फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 30%। Next question, question number 21, what is the carbon dioxide emission per unit of electricity generated from coal fired power plants in India? Bharat में कोयला आधारित बिजली संयंत्रों से उत्पन्न बिजली की प्रति यूनिट, एक यूनिट बिजली उत्पन्न करने में कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कितना है? कितना आपका CO2 निकलता है एक यूनिट बिजली पैदा करने में भारत की कोयला आधारित बिजली संयंत्र से? 800 ग्राम, 900 ग्राम, 1000 ग्राम या फिर 1100 ग्राम? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी लगभग 1100 gram. Okay friends, next question, question number 22, what is the target of India's coal consumption by 2030? 2030 तक भारत की कोयला खपत का लक्ष्य क्या है? कितनी खपत हो जाएगी फ्रेंड्स लगभग 2030 तक? 600 मिलियन टन, 650 मिलियन टन, 700 मिलियन टन या 750 मिलियन टन? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 650 मिलियन टन, जो है इंडिया का कोल कंजम्पशन टारगेट है बाई 2030, 2030 तक। Question number 23, which of the following is the parent company of Coal India Limited? निम्नलिखित में से कौन सी कोल इंडिया लिमिटेड की मूल कंपनी है, पेरेंट कंपनी है? कोयला मंत्रालय, विद्युत मंत्रालय, वित्त मंत्रालय या खान मंत्रालय? किसके अंडर काम करती है कोल इंडिया लिमिटेड? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कोयला मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ कोल। वैसे फ्रेंड्स मुझे बताएं कोयला मंत्रालय का हेडक्वार्टर, हेड ऑफिस कहाँ है? इसका उत्तर आप मुझे कमेंट्स में देंगे। Next question, question number 24, when was Coal India Limited incorporated? Coal India Limited को कब निगमित किया गया था?
कब बना था? 1956 में, 1966 में, 1976 में या 1986 में? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है option out of the option question है फ्रेंड्स। इसका आंसर 1956 दिया गया था जो कि गलत है। सही आंसर क्या है आपका? 1975 में कोल इंडिया की स्थापना हुई, कोल इंडिया का इनकॉर्पोरेशन हुआ। Next question, question number 25, how many subsidiaries does Coal India Limited have? Coal India Limited की कितनी सहायक कंपनियां हैं? 7 है, 8 है, 9 है, 10 है। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 8, 8 सब्सिडरीज हैं कोल इंडिया लिमिटेड की, 8। अब इनके नाम क्या हैं अगर किसी को पता है आठों की तो आप हमें कमेंट्स में इनके नाम बताएंगे अगर आपको पता है तो। अगर पता है तो मुझे नहीं लगता है कि आपको पता होगा, पता होना चाहिए, आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ऐसे तो, लेकिन आपको नहीं पता होगा मुझे लगता है। अगर पता है तो बताइए। Next question, question number 26, which is the largest subsidiary of Coal India Limited? Coal India Limited की सबसे बड़ी सहायक कंपनी कौन सी है? क्या वो भारत कोकिंग कोल लिमिटेड है, BCCL है, सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड है, CCL है, ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड है, ECL है, या वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड है, WCL है? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है option A Bharat coking coal limited BCCL। ये किस राज्य में ऑपरेट करता है? क्वेश्चन के साथ हमें उत्तर दें कमेंट्स में यदि आपको पता है तो। Okay friends, question number 27, which is the state with the highest coal production by Coal India Limited? Coal India Limited द्वारा सर्वाधिक कोयला उत्पादन वाला राज्य कौन सा है? क्या वो झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है या पश्चिम बंगाल है? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है, जी हाँ आपने सही गेस किया, option A Jharkhand. Next question, question number 28, which is the state with the highest coal reserves by Coal India Limited? Coal India Limited द्वारा सर्वाधिक कोयला भंडार वाला राज्य कौन सा है? यानी जरूरी नहीं है कि किसी और कंपनी द्वारा होल्ड किया जाए या प्राइवेट बॉडी द्वारा किया जाए तो उस स्टेट को हमें बताना। कोल इंडिया के पास जो है किस स्टेट में सबसे ज्यादा जो है कोयला होल्ड करता है, कौन सा स्टेट? इसमें तीन ही ऑप्शन दिया है, इन तीनों के बीच बताएं, छत्तीसगढ़, उड़ीसा या पश्चिम बंगाल। इन तीनों ऑप्शन में से कौन सा होगा सही फ्रेंड्स? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नहीं है, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी उड़ीसा। वर्तमान में कोल इंडिया के पास जो हाईएस्ट कोल रिजर्व है वो है उड़ीसा राज्य में। Next question, question number 29, what is the revenue of Coal India Limited in 2022-23 provisional अनुमानित लगभग कितनी? 2022-23 में कोल इंडिया का राजस्व कितना बना है? ओवरऑल रेवेन्यू कितना है? 20,000 करोड़, 25,000 करोड़, 30,000 करोड़ या 35,000 करोड़? फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी प्रोविजनल जो है कोल इंडिया लिमिटेड की रेवेन्यू है 2022-23 के लिए 30,000 करोड़, 30,000 crore. Next question, question number 30, what is the profit of Coal India Limited in 2022-23 provisional है। 2022-23 में कोल इंडिया लिमिटेड का लाभ, प्रोविजनल लाभ क्या है? यानी रेवेन्यू तो हमने बात कर लिया टोटल, अब इसमें से प्रॉफिट कितना है कोल इंडिया को हुआ? 5,000 करोड़, 10,000 करोड़, 15,000 करोड़ या फिर 20,000 करोड़? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 10,000 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है 22-23 में Coal India. Next question, question number 31, which is the flagship product of Coal India Limited? Coal India Limited का मुख्य उत्पाद कौन सा है? ये तो कॉमन सेंस जवाब देने लायक क्वेश्चन है। कोयला है, कोक है, कोयला तारकोल है, फ्लाई ऐश है, क्या है? मुझे लगता है आप इसका जवाब जानते होंगे, बताइए फ्रेंड्स। इसका सही उत्तर है ऑब्वियसली कोयला, coal. Question number 32, which is the main market for Coal India Limited?
कोल इंडिया लिमिटेड का मुख्य बाजार कौन सा है, कहाँ वो सेल करता है कोयला, कहाँ उसका सेलिंग होता है, कहाँ उसका कोल जाता है? घरेलू बाजार में, डोमेस्टिक मार्केट में, देश के अंदर, अंतर्राष्ट्रीय बाजार, इंटरनेशनल मार्केट, घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। ये भी उम्मीद है मुझे फ्रेंड्स आप इसका आंसर बता सकेंगे। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, मुख्यतः जो है कोल इंडिया लिमिटेड का कोयला जो है वो कंज्यूम होता है डोमेस्टिक मार्केट द्वारा, घरेलू बाजार। Okay friends, next question, question number 33, which is the main competitor of Coal India Limited? Coal India Limited का मुख्य प्रतिस्पर्धी कौन है? Jindal Steel and Power Limited, Steel Authority of India Limited, NTPC या टाटा पावर लिमिटेड। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है option A, Jindal Steel and Power Limited. Next question, question number 34, which is the most important initiative taken by Coal India Limited to improve its performance? Coal India Limited द्वारा अपने प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए ली गई सबसे महत्वपूर्ण पहल कौन सी है? अपने परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए कोल इंडिया ने क्या किया है? उत्पादन को बढ़ाया है, लागत कम किया है, सुरक्षा में सुधार किया है, या उपरोक्त सभी? फ्रेंड्स इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। ये सारे स्टेप्स लिए हैं कोल इंडिया ने अपने परफॉर्मेंस को और इनहेंस करने के लिए, इंप्रूव कर। ओके फ्रेंड्स, इसी के साथ हमने सुपर कोल 150 प्लस सीरीज का पार्ट 5 फाइनल पार्ट कंप्लीट किया। टोटल 150 प्लस क्वेश्चंस हमने कोल के ऊपर देखे। आगे भी आपकी तैयारी के लिए हम ऐसे इंपॉर्टेंट एमसीक्यू और फैक्ट्स रिलेटेड वीडियो चैनल पे लाते रहेंगे। अगला जो वीडियो है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या है मैं आपको नहीं बताऊंगा, चैनल पे आप देखिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारी इस वीडियो के लिए इतनी मेहनत के लिए अपना एक बेशकीमती लाइक जरूर दें, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, क्योंकि शेयरिंग is caring. जिनकी आप केयर करते हैं, जिन्हें इस वीडियो की जरूरत है, उन तक जरूर शेयर करें। अपने क्वेरीज और सजेशंस हमें कमेंट्स में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आपको आने वाले यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएं। और फ्रेंड्स कीप स्माइलिंग, मुस्कुराते रहिए, दिल खोल के मुस्कुराइए, अपना ख्याल रखिए। और आपको प्रिपरेशन से रिलेटेड NCL HEMM की अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो मात्र 99 रुपीज में हमने अवेलेबल आपके लिए कराया है। चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में जाके आप देख सकते हैं कैसे आपको परचेज करना है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching, bye.